शिवान बोलती है तुम्हें उन लोगों के मूह लगने की क्या जरुवती शिवान उसे डाइरेक्ली पूछता है तुम इतने दिनों से मुझे आवाइट क्यों कर रही हो वो बोलती है ऐसे ही तुमने जो किया उस वज़े से मैं थोरी एंबेरेस थी छोड़ो जो हुआ सो हुआ मैं तुम्हें माफ करती हूँ नेक्स टाइम ऐसा मजाक मत करना वो रुक कर बोलता है तुम अच्छे से जानती हो कि वो मजाक नहीं था सब कुछ जानकर अंजान क्यों बन रही हो वो बोलती है मैं तुम्हें अपना फ्रेंड मानती हूँ उस से जादा कुछ नहीं मैं हम दोनों के फ्रेंडशिप खराब नहीं करना चाहती तो तुम इस बार में बात करना बंद करो शिवन उसके पीछे जाता है एंड बोलता है तुम प्रिटेंड करती तरह कि तुम्हें नहीं पता कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ मैं भी वही करूँगा जो मुझे करना है वो बोलती है क्या मतलब वो बोलता है तुम मुझे avoid कर रही थी इसलिए मुझे लग रहा था कि मुझे तुम्हारा friend बनकर ही रहना चाहिए बट आज जब तुमने मेरा हाथ पकड़ा मैंने अपना mind change कर लिया मैं तुमारा हाथ as a friend नहीं पकड़ना चाहता मतलब वो उसका friend बनकर नहीं रहना चाहता उसका boyfriend बनना चाहता है इतना बोलते ही वो वहाँ से चला जाता है शिवन वहीं खड़ी रहे जाती है next हम देखते है कांग परांग को फिर से बुरा सपना आता है वो दुखी आत्मा बनकर स्कूल आता है हिशू कांग परांग को यूज कर रही है यए बात चेशू ने कीम घ्यों को बता दिया होता है तो उसे लगता है कि शायद वो इसी बात के लिए अपसेट है बट वो धु किसी और बात के लिए अपसेट होता है वो बोलता है मैंने आज एक बुरा सपना देखा वो बोलता है फिर से इस बार क्या देखा तुने वो बोलता है मैंने देखा कि Lee Shion और Lee Shion की आथा वो बोलता है Стarting इतना horrible है और मैंने देखा कि मैं उन दोनों का pet dog हूँ वो बोलता है ये थोड़ा real लग रहा है बाइर में पूसती है वो बोलता है वो थोड़ा अजीब भीएव कर रहा है चेशू बोलती है जरूर उस लड़की ने कली उसे डम कर दिया होगा वो बोलता है इतनी जल्दी वो बोलती है हाँ वो उसे थोड़ा भी पसंद नहीं करती थी वो तो बस यह उन तक पहुशने के उसे यूस कर रही थी बड़ तुम उसे यह सब मत बताना हा वो और भी अपसेट हो जाएगा दोनों को लगता है कि हीशू ने उसे डम कर दिया है इस वज़से वो अपसेट है बट रियल रिजन तो कुछ और ही है हीशू ने उसे छोड़ दिया है इस बात पर उसका ध्यान ही नहीं है जबसे उसने शिवान और शियान को हाथ पकड़े हुए देखा है वो बस उनीके बार में सोच रहा है उसे लगता है कि सब लग उसे छोड़ कर चले जाएंगे वो फिर सा अकेला पर जाएगा वहाँ शिवान की फ्रेंड उससे पूसती है तेरो और शियान का कु कुछ नहीं चल रहा है न वो कुछ नहीं बोल पाती वहाँ शिवान भी यही वाला चॉकलेट खा रहा होता है परांग बोलता है बच्पन में यह शिवान को यही वाला चॉकलेट देता था वो बोलता है तो तीन भी तो ला सकता था दो ही क्यों लाता था वो बोलता है शाय का मोड नहीं होता वह वहां से चला जाता है शिवन फूषता है इससे क्या हो गया वह बोलता है उस लड़की ने से डव कर दिया जब तक वह हमें खुद से ना बता है हमें प्रिटेंड करना होगा कि हमें कुछ नहीं पता नेक्स्ट अम देखते हैं शिवन और शिवन इरिटेट होकर वहां से चला जाता है देन शिवन शिवन के पास आकर बैठता है और उसे देखता रहता है वो गिरने वाली होती है तो उसे पकड़ लेता है उसकी निंद खुलती है वो शौक्ट होती है देन सोचने लगती है यह यहाँ पर कब से बैठा है वो कुछ पर तेर्म और से लग हो जाओ दूनों को देखकर सर बोलते हैं तुम दूनों ही अपने क्लास के टॉपर्स होते हैं चुन मैं बाते कर रहे होंगे सर उने continue करने बोलते है और वहाँ से चली जाते है शिवान वहाँ से चली जाती है और घर आकर बस उसी के बार में सोची जा रही थी और खुद से बोलती है मैं उसके बार में क्यों सोच रही हूँ वहाँ कांग परांग भी सोच रहा होता है उन दोनों ने हाथ क्यों पकड़ा था वो लोग इतने close cup से हो गए नेक्स्ट हम देखते है Shion के tuition class खतम होने के बाद वो Shion का wait करने लगता है कुछ देर बाद वो आती है वो से अचानक से देखकर डर जाती है वो बोलता है तुम बार बार चौक क्यों जाती हो वो पूसती है तुम यहां क्या कर रहे हो वो बोलता है खड़ा हू वो बोलती है अब यह मत बोलना कि तुम मेरे लिए wait कर रहे थे वो बोलता है तुम को जादा नहीं सोच रही वो बोलती है तुम आजकल को जादा ही weird behavior कर रहे हो इसले मुझे लगा कि मेरा weight कर रहे हो वो नादान बनती होई पूसता है क्या किया मैंने वो बोलती है मेरे locker में chocolate तुम ही ने रखाता ना वो बोलती है तुमने खाए वो बोलती है हाँ खाए वो बोलती है बट point वो नहीं है next time ऐसा मत करना मुझे uncomfortable feel होता है वो बोलता है ठीक है नहीं करूंगा वो confused होकर सोच नहीं लगती है ये friend की तरह बात कर रहा है या lover की तरह वो बोलता है तुम class में सो रही थी क्या तुमारे मुझे से लाल तपक रहे है वो अपना मुँ पोस्ती है एंड सोचती है नहीं ये friend की तरह ही बात कर रहा है देन वो जाने ही लगती है वो भी उसके पीछे जाता है एंड बोलता है अरे रुको वो पोस्ती है क्यूँ वो बोलता है मैं तुमारा एक घंटे से वेट कर रहा था वो फिर से confuse होती है एंड मन में बोलती है ये तो अब lover की तरह बात कर रहा है वो बोलता है अगर मुझे पहले पता होता कि सोते वक्त तुमारे मुझे लाल टपकते है तो मैं कब का चला जाता प्लीज मुझे advance में ये से बाते बता दिया करो वो सोचती है अब तो ये फ्रेंड की तरह बात कर रहा है वो मजाग मजाग में बाल बाल उसकी insult करता है वो पीछे जाती है एंड बोलती है मैं हेट करती हूँ फिर हम देखते हैं शिवान की मॉम ने special list बनाया होता है वो कांग परांग को देनी जाती है फिर उसके sketches देखने लगती है वो एक sketchbook लेकर चुपाने लगता है वो छीन लेती है वो पूशती है ये किसका sketch है वो मन में बोलता है long hair वाली angry shivon बट उसके सामने किसी और लड़की का नाम लेता है फिर नेक्स sketch के बार में पूशती है वो मन में बोलता है short hair वाली shivon सोते वक्त बट उसके सामने फिर से दुसरी girl का नाम लेता है मतलब उसने हर एक page में बस shivon को ही draw किया होता है बट वो उसके सामने बोलता नहीं है नेक्स दे शिवon और shivon बस में होते है वो गिरने वाली होती है वो उसका हाथ पकड़ लेता है देन उसके हाथ को पकड़े रखता है shivon मन में बोलती है मेरे हाट बिर इतने फास्ट की हो गया है स्कूल में सर सबको बताते हैं कि स्कूल ट्रिप पर हम सब हाइकिंग के लिए जाएंगे सभी बोईस का मुँ उतर जाता है हाइकिंग फिक्स होता है shivon क्लास प्रेजिडेंट था उसने ही सब के वोर्ट लिये थे और वो वोर्ट सब्मिट करने जा ही रहा था तब ही वो शिवon की बाते सुन लेता है उसका क्लास हाइकिंग के लिए जा रहा था सो रूट शिवon अपने क्लास के वोर्ट चेंज कर देता है कीम क्यों परांग को बोलता है तुने ही गल्दी से हाइकिंग को टिक किया होगा वो बोलता है अरे मैंने नहीं किया वो बोलता है नहीं तुने ही किया होगा किम नम परांग को बोलती है पढ़ाई करने नहीं तो हम तेरे सीनियर्स बन जाएंगे और तू जूनियरी रह जाएगा शिवान बोलती है ऐसे क्यों बोल रही है वो Shivan एंड Shion की तरफ देखता है और सोचता है इन दोनों का नाम भी सेम है टेलेंट भी सेम है और टेस्ट भी सेम है मैं ही अलग हूँ Shivan को लगता है वो Kim Nam की बातों का बुरा मान गया है वो बूलती है कोई बात नहीं तुम अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर देना, तुमें भी अच्छे कॉलेज में एड्मिशन मिल जाएगा, तुम खाओ, टेंशन मत लो किम नम बोलती है, तु इसे बच्चों के तरह ट्रीट करना बंद कर, बढ़ा हो गया यह देन कांग परांग वहां से जाने लगता है, वो पूसती है कहां जा रहे हो, वो बोलता है पढ़ाई करने, शिवन उसके पीछे जाने लगती है, किम नम बोलती है, तु क्या उसके दीदी या मा है क्या, इतनी चिंता क्यों करती है, वो अब बच्चा नहीं है, शिवन शिवन को देख रहा होता है तभी जुंग चेशू आती है वो समझ जाती है कि शिवान को लाइक करता है सो फाइनली वो हमारे रूट शिवान पर गिव अप कर देती है नेक्स्ट सभी हाइकिंग के लिए बहुत जाते है परांग सोसता है मैं पढ़ाई में तो अच्छा नहीं हूँ बट मुझे सबको दिखाना होगा कि मेरे पास कुछ तो टैलेंट है वो दिन में सपने देखने लगता है सब लोग हाइकिंग कर रहे होते है वो भी बहुत आगे जा चुका होता है शिवान से और चला नहीं जाता वो उसे हाथ देता है वो बोलते हैं नहीं तुम पहले जाओ वो बोलता है मैं तुम्हें इस हलत में चोड़कर कैसे जा सकता हूँ अपना हाथ दो हम एंडिंग तक साथ जाएंगे वो अपना हाथ देती है और इसी के साथ परांग के खायाली पुलाओ का दियेंड हो जाता है कांग पुरांग जैसा सोच रहा है ऐसा सच में होगा या फिर कुछ और होगा यह हमें नेक्स पार्ट में पता चलेगा थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं नेक्स पार्ट में बाई